नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel शिक्षा एकेडमी में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आगामी सभी एग्जामों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी किए हुए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे इस वीडियो का पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप में जुड़कर इसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? मुद्रा आपूर्ति यह किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? ऑप्शन है वित्त आयोग, योजना आयोग, व्यापारिक बैंक या भारतीय रिजर्व बैंक। तो यह राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? ऑप्शन है होगेनक्कल प्रपात, शिमला प्रपात, जोग प्रपात या कोटलम्स प्रपात। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जोग प्रपात। यह भारत देश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। अगला प्रश्न है, जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? यानी जूट उत्पादन में जो प्रथम प्रदेश है वह कौन सा है? ऑप्शन तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा या केरल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जूट का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से देश पाल्क स्टेट से जुड़े हुए हैं? निम्नलिखित में से कौन से देश पाल्क स्टेट से जुड़े हुए हैं? ऑप्शन है पाकिस्तान एवं चीन, भारत एवं श्रीलंका, उत्तरी कोरिया एवं दक्षिण कोरिया, ब्रिटेन एवं फ्रांस। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत एवं श्रीलंका देश पाल्क स्टेट से जुड़े हुए हैं। ठीक है, किससे? पाक स्टेट से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? भारत में किस राज्य के लिए चावल का कटोरा कहा जाता है? ऑप्शन है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या केरल। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश के लिए किसका चावल का कटोरा कहा जाता है भारत देश में? ठीक है, किसके लिए? आंध्र प्रदेश को। अगला प्रश्न है, पहली बार परमाणु बम कहाँ पर फेंका गया था? पहली बार जो परमाणु बम है यह कहाँ पर गिराया गया था या फेंका गया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, हिरोशिमा पर। ठीक है, जापान का जो शहर था एक हिरोशिमा, यहाँ पर अमेरिका ने सबसे पहले यानी विश्व में सबसे पहले जो परमाणु बम गिराया गया था वह हिरोशिमा शहर पर गिराया गया था, जो कि जापान का एक प्रमुख शहर था। अगला प्रश्न है, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? ओजोन परत होती है यह कहाँ पर पाई जाती है? ऑप्शन है आयन मंडल, वायु मंडल, क्षमा मंडल या समताप मंडल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समताप मंडल में पाई जाती है ओजोन परत। इसके बाद अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु कौन था? महात्मा गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे वह कौन थे? ऑप्शन अरविंद घोष, गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक या लाला लाजपत राय। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Gopal Krishna Gokhale. ठीक, गोपाल कृष्ण गोखले जी को महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। अगला प्रश्न है, डेसिबल शब्द किससे संबंधित होता है? डेसिबल जो शब्द होता है यह किससे संबंधित होता है? ऑप्शन है वायु, भूमि, ध्वनि या जल। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ध्वनि से संबंधित होता है। डेसिबल जो शब्द होता है यह किससे? ध्वनि से संबंधित होता है। निम्नलिखित में से विटामिन ई का अच्छा स्रोत कौन सा है? विटामिन ई का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? ऑप्शन है मांस, पीला योग, घी या ताज़ी सब्जियां। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ताज़ी सब्जियां। यह विटामिन ई का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। पेनिसिलिन किससे प्राप्त की जाती है? पेनिसिलिन यह किससे प्राप्त की जाती है? ऑप्शन है फफूंद से, शैवाल से, वायरस से या जीवाणुओं से। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, फफूंद से प्राप्त किया जाता है पेनिसिलिन। नेक्स्ट है, मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? ऑप्शन है 206, 260, 306 या 360। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, 206 हड्डियां पाई जाती हैं। एक जो वयस्क मनुष्य होता है उसके शरीर में टोटल 206 हड्डियां पाई जाती हैं। अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ स्थित थी? अंग महाजनपद जो हुआ करते थे उनकी राजधानी कहाँ पर थी? ऑप्शन है वैशाली, कौशाम्बी, श्रावस्ती या चंपा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी चंपा में स्थापित थी। ठीक है, अंग जो महाजनपद हुआ था उसकी राजधानी कहाँ पर? चंपा में स्थापित थी। नेक्स्ट है, शांत घाट किस राज्य में स्थित है? शांत घाट यह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है असम, केरल, अरुणाचल प्रदेश या तमिलनाडु। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य में स्थित है। शांत घाटी केरल राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, सुनामी का मुख्य कारण क्या होता है? सुनामी जो आती है इसका मुख्य कारण क्या होता है? ऑप्शन है चक्रवात, ज्वालामुखी, चंद्रमा का आकर्षण या समुद्री सतह पर भूकंप। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी समुद्री सतह पर भूकंप आने के कारण से सुनामी आती है।
अगला प्रश्न है, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्था कहाँ पर स्थित है? भारत में जो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्था है यह कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है नई दिल्ली, लखनऊ, चेन्नई या बेंगलुरु। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बेंगलुरु। सॉरी, कहाँ पर? यह लखनऊ में स्थित है। भारतीय केंद्रीय जो औषधि अनुसंधान संस्था है यह लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव विकास सूचांक किसने विकसित किया था? मानव विकास सूचांक यह किसने विकसित किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी महबूब उल हक ने। ठीक है, महबूब उल हक ने सूच मानव विकास सूचांक विकसित किया था। अगला प्रश्न है, कृषि उत्पादकों की कोटि किस प्रकार निर्धारित की जाती है? कृषि उत्पादकों की जो कोटि होती है यह किस प्रकार निर्धारित की जाती है? ऑप्शन है I S I, हरित उत्पाद, एन मार्क या परिस्थितिकी उत्पाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक मार्क से। एक एक मार्ग से कृषि उत्पादों की जो कोटि है यानी कि उच्च गुणवत्ता है वह निर्धारित की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष में पहली बार स्वीकृत हुआ था? भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम यह किस वर्ष प्रारंभ हुआ था या स्वीकृत हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ इक्यावन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वीकृति मिली थी। नेक्स्ट है, इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? इंसुलिन का जो आविष्कार है यह किसने किया? ऑप्शन है Edward Jenner, F Banting, F S A Waksman, Ronald Ross. Right answer इसका हो जाएगा option number B F Banting ने। एफ बेटिंग ने इसका आविष्कार यानी इंसुलिन का आविष्कार किया था। अमेरिका की खोज किसने की थी? अमेरिका की खोज यह किसने की थी? ऑप्शन है वास्को डी गामा, अनुबंध कैप्टन कुक या कोलंबस। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कोलंबस के द्वारा अमेरिका की खोज की गई थी। अगला प्रश्न है, नासिक नदी किस के किनारे है? नासिक शहर यह किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन है महानदी, गोदावरी, कृष्ण या ताप्ती। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। नासिक जो है वह गोदावरी नदी के किनारे स्थित है।
पेनिसिलिन किससे प्राप्त की जाती है? पेनिसिलिन या किससे? फफूंद से प्राप्त की जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किससे की जाती है? यह फफूंद से प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट है, पित्त का स्रोत क्या होता है? पित्त रस का जो स्रोत है वह क्या होता है, यानी पित्त रस कहाँ से निकलता है? ऑप्शन है पित्ताशय, अग्नाशय, पित्त वाहिनी या यकृत। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यह यकृत से निकलता है और कहाँ पर संचित रहता है? तो पित्ताशय में संचित रहता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेप पात्र भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेप पात्र है? ऑप्शन है त्रिशूल, अग्नि, ब्रह्मोस या सागरिका। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए त्रिशूल है। त्रिशूल प्रक्षेप पात्र यह भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेप पात्र है। अगला प्रश्न है कि किस देश में विक्रम संवत आधिकारिक कैलेंडर है? किस देश में विक्रम संवत आधिकारिक कैलेंडर है? ऑप्शन है फिजी, मॉरिशस, इंडोनेशिया या नेपाल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि नेपाल में है, ठीक है, आधिकारिक कैलेंडर। अगला प्रश्न है कि गांधी जी द्वारा सन 1933 तक संपादित समाचार पत्र का क्या नाम था? गांधी जी द्वारा सन 1933 तक एक समाचार पत्र का संपादित किया जाता था, वह कौन सा था? ऑप्शन है Sarvodaya, Arya, Times of India या यंग इंडिया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि यंग इंडिया था, ठीक है। कौन सा समाचार पत्र था? यंग इंडिया समाचार पत्र का जो संपादक था वह महात्मा गांधी जी द्वारा किया जाता था सन 1933 तक। अगला प्रश्न है कि भारत सेवक समाज, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो यह गोपाल कृष्ण गोखले जी द्वारा की गई थी। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी भारत सेवक समाज की स्थापना। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई थी? अंग्रेजों द्वारा किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई थी? ऑप्शन है जतिन दास, चंद्रशेखर, कल्पना या राजगुरु। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी राजगुरु को फांसी की सजा दी गई थी। इनके साथ भगत सिंह जी को भी फांसी की सजा सुनाई गई थी। अगला प्रश्न है, मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस नगर में स्थित है? मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस नगर में स्थित है? ऑप्शन है आगरा, जयपुर, अहमदाबाद या लाहौर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी यह आगरा में स्थित है। मोती मस्जिद कहाँ पर? आगरा, उत्तर प्रदेश में स्थित है।
तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यदि वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।